मेरा भारत, मेरी सांस्कृतिक रीति रिवाज सब कुछ क्रेडिबली इंडिया है। हम अपने भारत माता को हमेशा सल्यूट करते हैं। देश की मजबूती आन बान शान के लिए हमेशा सेनाओं को हमेशा सम्मान करते हैं। आइए आप भी कीजिए। नमस्कार, मैं हूँ लालचंद सोनी। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। 10 दिसंबर 2020 को सभी ने देखा, देश के प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने संसद भवन की नई भवन को स्वागत करते हुए सभी देशवासियों ने उत्सव और उमंगता और बहुत सारी खुशियों के साथ देखा गया। वहीं पर संसद भवन की न्यू और टेक्नोलॉजी और नई परंपरा के साथ यह देखा गया और आप सभी यह नई उमंग, नई जोश, नई निर्माण, नई उत्सव के साथ आगे बढ़ते हुए आज देश की परंपरा, देश की सांस्कृतिक रीति रिवाज और पूजन पाठ कर कर नई उद्घाटन संसद भवन का किया गया। आइए हम आपको दिखाते हैं। राजेश गुप्ता जी लगातार आज खुशियों के साथ अपनी आवाज़ अपनी जनता को पहुंचाना चाहते हैं आपसे। और आप देखिए, राजेश गुप्ता जी एक फौजी हैं और ये सामाजिक स्तर पर लगे हैं और लगातार जो है जनता जनार्दन से अपनी राय रखते रहते हैं। aajsubahtimes के माध्यम से लोगों को जागरूक करने का इन्होंने एक अच्छा मार्ग चुना और आज जो है काफ़ी पॉपुलर हैं। आइए हम आपको दिखाते हैं संसद भवन में जिस तरह से आप देख रहे हैं, आज जो है 10 दिसंबर को उद्घाटन हुआ।
लहर लहराए तिरंगा, भारतवर्ष का प्यारा प्यारा। लहर लहर लहराए तिरंगा, भारतवर्ष का प्यारा प्यारे। वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम। जय हिंद। आप सब लोगों को बड़ा ही खुशी होगी जानकर कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी 10 दिसंबर 2020 को हमारे नए लोक सभा, राज्यसभा, केंद्रीय लॉन्च और बहुत से संवैधानिक प्राधिकारों के कार्यालय को लेकर एक नए संसद भवन की नींव रखने जा रहे हैं, उसकी भूमि पूजा करने जा रहे हैं। बहुत ही खुशी की बात है।
और सबसे बड़ी बात तो यह है कि हमारे आत्मनिर्भर भारत की एक सोच, हमारे आत्मनिर्भर भारत के इंजीनियर्स, हमारे संस्कृति के इंजीनियर्स, हमारे कामगार, हमारे कार्य करने वाले इंजीनियर्स, सबकी अमिट छाप इस संसद भवन में दिखाई जाएगी देगी, जो हमको आज़ादी के 75 साल पूरे होने पर 2022 में ये देखने को मिलेगी। बड़ी खुशी की बात है। आइए हम सब लोग भारत सरकार को इसके लिए शुभकामनाएं और हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करें कि ये कार्य हमें शीघ्र से शीघ्र 2022 में पूरा होकर एक नई मिसाल भारतवर्ष को मिले, विश्व को मिले। वास्तव में ये हमारा जो संसद भवन बनने जा रहा है ये त्रिकोणीय होगा और इसमें लोकसभा हमारे राष्ट्रीय पक्षी जो मयूर है, मोर है, उसके अनुरूप होगी और राज्यसभा का आकृति हमारे लोटस कमल के आधार पर होगी। और ये जो हमारा पंखुड़ियों वाला कमल का फूल है, ये हमको लोटस के रूप में कितना ही सुगंधित और कितना ही आकर्षित करता है। ये अपने आप में एक प्राकृतिक मिसाल है जो हमको देखकर, जानकर बड़ी हर्ष होता है कि हमारे इस भारतवर्ष में अभी भी हम लोग प्रकृति को लेके कितना महत्व देते हैं और प्रकृति को लेके कितना चलते हैं। आइए हम सब लोग इस उपलक्ष्य में सभी लोगों को जिस कार्य में लगे हुए हैं उनको हार्दिक बधाई दें और शुभकामनाएं दें कि वो स्वस्थ होकर इस कोविड नाइन्टीन में जो ये कार्य करके 10 दिसंबर को भूमि पूजन कराने जा रहे हैं, उनको इसके लिए लोक सभा का कार्य के लिए, राज्यसभा के कार्य के लिए और हमारे सारे संवैधानिक कार्य के लिए ये भवन बन रहा है, उसके लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय Bharat. Rajesh Gupta, ACC staff state chief, West UP.
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।